नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में sound of animals, birds, insects and things से रिलेटेड एक Practice set लिया है। इस Practice set में 50 प्लस क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने 50 प्लस में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number one, the sound of monkeys is blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो मंकीज़ की जो साउंड होती है, जो बंदरों की बोली होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन सी, जीवर। मंकीज़ की जो साउंड होती है ये होती है जीवर। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, what is the sound of elephants. मतलब जो हाथियों की बोली होती है, जो हाथियों की साउंड होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ट्रम्पेट। ये हो जाएगा ट्रम्पेट। ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। हाथियों की जो आवाज़ होती है उस आवाज़ को कहते हैं ट्रम्पेट। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, the sound of crows is. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए जो कौओं की आवाज़ होती है, जो कौए जिस आवाज़ में बोलते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं कौए। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौओं की जो आवाज़ होती है ये होती है काय। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, what is the sound of horses. मतलब जो घोड़ों की आवाज़ होती है, जो घोड़ों की बोली होती है, हम उसको क्या बोलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ने। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ने। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, the sound of tigers is. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए जो टाइगर्स की जो आवाज़ होती है, जो टाइगर्स की साउंड होती है, जो बाघ की आवाज़ होती है, उसको हम बोलते हैं रोर। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बाघ की जो आवाज़ होती है, जो टाइगर्स की साउंड होती है, उसको हम बोलते हैं रोर। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number six, what is the sound of pigs. मतलब जो सुअर होते हैं, तो पिग्स जो होते हैं उनकी जो आवाज़ होती है, जो उनकी बोली होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा स्क्वील। इसको हम बोलते हैं स्क्वील। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है the sound of pigeons is. तो यहाँ पे जो है जो कबूतर होते हैं, तो कबूतरों की जो आवाज़ होती है, जो कबूतर की जो आवाज़ होती है, जिस आवाज़ में वो साउंड करते हैं, जिस आवाज़ में वो बात करते हैं आपस में कबूतर, तो उनको कबूतर की जो आवाज़ होती है उसको हम बोलते हैं कू। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कू, उसको बोलते हैं कू। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है, इसमें आपको what is the sound of parrots, मतलब जो तोता होता है तो तोताओं की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसकी आवाज़ को हम बोलते हैं टॉक। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपने सुना होगा कि तो जो तोता है वो आपकी बात को दोहरा सकता है, मतलब आपकी जो आपने जो बोला है उसको वो दोबारा से रिपीट कर सकता है, तो ये होता है टॉक। तो यहाँ पे जो है पैरेट्स टॉक, तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, the sound of cow या फिर ऑक्सन। तो यहाँ पे जो है जो गाय की आवाज़ होती है, जो बैल की आवाज़ होती है ऑक्सन, तो यहाँ पे जो है गाय और बैल की जो आवाज़ होती है, जो साउंड होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं लो। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है what is the sound of owls, मतलब जो उल्लू की आवाज़ होती है, जो उल्लू की साउंड होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं हूट, तो उसको बोलते हैं हूट। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है the sound of nightingales is, तो मतलब जो बुलबुल होती है, तो बुलबुल की जो आवाज़ होती है, जो साउंड होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं सिंग। तो यहाँ पे सिंग इसका करेक्ट हो जाएगा और वर्बल्स भी इसका करेक्ट हो जाएगा। वर्बल और सिंग दोनों हमारे करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने आपको बताने के लिए दोनों ऑप्शन लिखे हैं, आपको दोनों याद रखने हैं, आपको एग्जाम में कोई एक इसमें मिल जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twelve, what is the sound of mice, तो जो चूहों की आवाज़ होती है, जो माइस की साउंड होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं स्क्वीक, उसको बोलते हैं स्क्वीक। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, the sound of lions, the sound of lions is, तो यहाँ पे जो शेर होते हैं, शेरों की जो आवाज़ होती है, जो साउंड होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा रोर, तो ये हो जाएगा रोर। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो यहाँ पे जो है what is the sound of larks, तो यहाँ पे जो है जो बगेरी की जो आवाज़ होती है, तो यहाँ पे लार्क्स की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा सिंग और वर्वल। तो सिंग और वर्वल ये दोनों यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। हमने आपको बताने के लिए दोनों ऑप्शन लिखे हैं, आपको एग्जाम में कोई एक देखने को मिलेगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number 15, the sound of jackals is. तो यहाँ पे जो जैकाल्स होता है, जो शियार होता है, उसकी जो साउंड होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा हाउल, ये हो जाएगा हाउल। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 जो है, what is the sound of hens, मतलब जो मुर्गियों की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो मुर्गियों की आवाज़ को हम बोलते हैं कैकल। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कैकल। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number 17, the sound of goats is. तो जो बकरियों की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो बकरियों की जो साउंड होती है उसको हम बोलते हैं ब्लीट। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ब्लीट। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, तो यहाँ पे what is the sound of frogs, मतलब जो मेढक होता है तो मेढक की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो मेढक की साउंड को हम बोलते हैं क्या? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा क्रॉक, ये हो जाएगा क्रॉक। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 19, the sound of flies is. तो जो मक्खियाँ होती हैं तो मक्खियों की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसको हम बोलते हैं बज। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बज। अगला जो क्वेश्चन है question number 20, what is the sound of doves. तो what is the sound of doves, मतलब जो कबूतर होते हैं तो कबूतरों की जो आवाज़ होती है उसको क्या बोलते हैं? ये मैं आपको बता चुका हूँ एक बार। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कू। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 21, the sound of dogs is. तो आप सभी को पता होगा कि डॉग्स की जो साउंड होती है, जो कुत्तों की साउंड होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो ये बोलते हैं वार्क। तो ये बोलते हैं बार्क। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 22, what is the sound of cocks. तो मतलब जो मुर्गे होते हैं तो मुर्गों की आवाज़ को क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा क्रो। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 जो है, the sound of cattle is. तो जो मवेशी होती हैं तो मवेशी की साउंड को हम क्या बोलते हैं? तो इसका जो साउंड होता है ये जो है काऊ और ऑक्सन की जो साउंड होती है लो, उसी की ये साउंड करते हैं मवेशी। तो यहाँ पे जो है कैटल की साउंड को बोलते हैं लो। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 जो है, what is the sound of bees, मतलब जो मधुमक्खियाँ होती हैं तो मधुमक्खियों की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो मधुमक्खियाँ जो आवाज़ करती हैं उसको बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं हम। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है the sound of asses is, तो मतलब जो गधे होते हैं, तो गधों की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं ब्रे। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty six, what is the sound of apes, मतलब जो लंगूर की आवाज़ होती है, तो लंगूर की आवाज़ जो है ये बंदरों से मैच करती है। तो बंदरों की मैं आपको बता चुका हूँ आवाज़ क्या होती है, तो आपको अब लंगूर की बतानी है, तो वो सेम होती है। तो यहाँ पे जो है जीवर इसका करेक्ट हो जाएगा। मंकीज की भी साउंड यही होती है और एप्स की भी साउंड यही होती है। जो लंगूर होते हैं उनकी भी साउंड यही होती है और बंदरों की भी साउंड यही होती है। अगला जो क्वेश्चन है question twenty seven, the sound of hooves is, तो हूप्स क्या होता है? तो ये होता है खूड़। तो खूड़ को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? तो खूड़ जो होता है, जैसे आपने देखा होगा गांव में या फिर आपने शहर में भी देखा होगा, जो भैंस होती है या फिर गाय होती है, तो गाय के पैर के नीचे जो ब्लैक ब्लैक कलर का होता है उसी को बोलते हैं खूड़। तो उस खूड़ की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं हम क्या? क्लेटर। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty eight, what is the sound of bells, मतलब जो घंटियों की आवाज़ होती है, जो घंटी की आवाज़ होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं जिंगल और चाइम। तो ये दोनों यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आपको एग्जाम में जो है कोई एक देखने को मिलेगा, मैंने आपको बताने के लिए दोनों लिखे हैं, तो आप जिंगल भी सही कर सकते हैं और चाइम भी सही कर सकते हैं घंटियों की आवाज़ में। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जो है the sound of babies is, तो मतलब जो बच्चे होते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, उनकी आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो उनकी आवाज़ को हम बोलते हैं लिस्प। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। छोटे छोटे बच्चों की आवाज़ को हम बोलते हैं लिस्प। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty, what is the sound of teeth, तो दांतों की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो दांतों की आवाज़ को हम बोलते हैं चैटर। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty one, the sound of wind, तो जो हवा की आवाज़ होती है, जो हवा की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं विसल्स। तो उसको बोलते हैं विसल्स। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty two, what is the sound of rivers, तो यहाँ पे जो नदियों की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो नदियों की आवाज़ को हम बोलते हैं मरमर। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty three, friends अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री जो है the sound of water is, तो जो पानी की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो पानी की आवाज़ को हम बोलते हैं रिपल्स। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number thirty four, what is the sound of trees. तो पेड़ों की जो आवाज़ होती है, जो पेड़ की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं साय। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty five, the sound of silk is. तो जो सिल्क की आवाज़ होती है, सिल्क की, तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो रेशम की जो आवाज़ होती है उसको हम बोलते हैं रशल। तो यहाँ पे जो है रशल, यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स जो है, what is the sound of leaves. मतलब जो पत्तों की आवाज़ होती है, जो पेड़ के पत्तों की आवाज़ होती है, उन पत्तों की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो उसको भी हम बोलते हैं रशल। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो है, the sound of paper is. तो जो पेपर मतलब जो कागज़ की आवाज़ होती है, तो कागज़ की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो ये बोलते हैं क्रिंकल। तो ये बोलते हैं क्रिंकल। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty eight, what is the sound of glasses. मतलब जो कांच की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो कांच की आवाज़ को हम बोलते हैं क्या? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा टिंकल, ये हो जाएगा टिंकल। तो यहाँ पे जो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty nine, the sound of fires is. मतलब जो आग होती है, आग की आवाज़ क्या होती है? तो आग की आवाज़ को हम बोलते हैं क्या? तो ये बोलते हैं क्रैकल। तो यहाँ पे जो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्रैकल जो है ये आग की आवाज़ होती है, मतलब फायर की। अगला जो क्वेश्चन है question number forty, what is the sound of brakes. तो जो ब्रेक होती है, तो ब्रेक की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो ब्रेक की आवाज़ को हम बोलते हैं स्क्रीच, ये बोलते हैं स्क्रीच। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number forty one, the sound of deer is. मतलब जो हिरन होती हैं, तो हिरन की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो हिरन की आवाज़ को हम बोलते हैं बेल। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number forty two, what is the sound of coins. मतलब जो सिक्के होते हैं, तो सिक्कों की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो इसकी आवाज़ को हम बोलते हैं, ये हो जाएगा टिंकल, इसका करेक्ट हो जाएगा टिंकल, यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन जो है इसका जो है टिंकल और जिंगल, ये दोनों हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आप लोग दोनों को याद रखिएगा, आपको एग्जाम में कोई एक देखने को मिलेगा, आप लोग दोनों यहाँ पे सही कर लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है question number forty three, the sound of wings is. तो मतलब जो पंख होते हैं, तो पंख जो होते हैं उनकी आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो उनकी आवाज़ को हम बोलते हैं फ्लैप, उनकी आवाज़ को बोलते हैं फ्लैप। तो यहाँ पे जो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44 जो है, what is the sound of guns, मतलब जो बंदूक की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो बंदूक की आवाज़ को हम बोलते हैं रोर। तो यहाँ पे जो है बंदूक की आवाज़ को हम बोलते हैं रोर। तो यहाँ पे जो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड वीडियो को शेयर जरूर किया करें अपने फ्रेंड्स में। अगला जो क्वेश्चन है question number 45, the sound of arms is, तो जो हथियारों की आवाज़ होती है, जो आर्म्स की साउंड होती है, उस साउंड को हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं हम रोर। तो यहाँ पे मिस्टेक है, आप लोग सही कर लीजिए। यहाँ पे जो है आप लोग रोर लिख लीजिए। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, रोर। जो हथियारों की आवाज़ होती है उसको हम बोलते हैं रोर। अगला जो क्वेश्चन है question number 46, what is the sound of doors, मतलब जो डोर्स की साउंड होती है, जो दरवाज़ों की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं क्रीक, उसको बोलते हैं क्रीक। और यहाँ पे बैंग, दोनों यहाँ पे इसके करेक्ट हो जाएंगे। आपको एग्जाम में कोई एक देखने को मिलेगा, आप दोनों को याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, the sound of chains is, तो चेन्स की जो साउंड होती है, जो चेन्स की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं क्लार्क, उसको बोलते हैं क्लार्क। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 जो है, what is the sound of serpents, तो यहाँ पे जो सांप की आवाज़ होती है, जो सांपों की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं हम हिस, तो उसको बोलते हैं हिस। तो यहाँ पे जो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 49, the sound of duck is, मतलब जो बतख होती है, तो बतख की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो ये बोलते हैं क्विक। तो यहाँ पे जो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 50, what is the sound of camels, मतलब जो ऊँट होते हैं, तो ऊँट की जो आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, उसको हम बोलते हैं ग्रंट। ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 जो है, the sound of cats is, तो यहाँ पे जो बिल्लियों की आवाज़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? तो कैट्स की जो साउंड होती है उसको हम बोलते हैं म्यू। तो यहाँ पे जो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52 जो है, what is the sound of birds, मतलब जो चिड़ियाँ होती हैं तो चिड़ियों की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा चिर्प। चिर्प भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा और वर्वल भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वर्वल और चिर्प दोनों यहाँ पे हमारे करेक्ट हो जाएंगे। आप दोनों को याद रखिएगा, आपके एग्जाम में कोई एक देखने को मिलेगा आपको। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 जो है आप लोगों के लिए होमवर्क है, the sound of rain is, तो मतलब जो वर्षा होती है तो वर्षा की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। फ्रेंड्स, आप लोगों ने 52 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप लोगों ने 52 में से कितना स्कोर किया है। Thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड वीडियो को शेयर जरूर किया करें अपने फ्रेंड्स में, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो अपने फ्रेंड्स में वीडियो को ज़रूर वीडियो को शेयर किया करें। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।